जाहिन सात्यों आप सभी का स्वागत है आपकी यूटूब चैनल इस्टेडी वीद मूलेंद पर तो फ्रेंट जैसा के आप सभी को पता है इससे पहले हमने इस पीडी जीके के चार पार्ट कम्प्रीट कर लिए हैं यदि आपने वो अभी तक नहीं देखे हैं तो जाकर के देख सकते हैं लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और फ्रेंट इससे पहले जो फोर्थ पार्ट था उसमें हमने 50 कोशन कम्प्रीट किये थे और यह अफका यह प्रिष्ण काफी मैथपून होने वाले हैं जो कि आपके अक्सर एक्जाम में पूछे जाने वाले प्रिष्ण इस PDGK के वन लाइनर कोशन आपर हम आपको प्रोवाइड करने वाले हैं तो वीडियो को ज्यादा शेयर करें जिससे सभी स्टूडेंट इस वीडियो का आ भारत ने होकी केल में ओलंपिक खेलो में आठ वार सुरन पदक जीता है नेस्ट कॉस्टन है आपका भारत ने आखरी बार होकी में सुरन पदक कहां और कब जीता तो यह 1980 में जीता था कहां पर मासकों में जीता था यह आपको आपकों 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 मासकों में 1980 कि US शक्रेशन आपको फ़ख पर ओलम्पिक खेलों का जो आएजानाओ कितने वर्स के पच्छात होता है तो चार वर्स के बाद किया जाता है नेस्ट कुस्षिन है अंतर राश्थ्य ओलमपिक समीति का जो मुख्याल लेहँ कहां इस्थितहे तो यह लूसान में है जो कि स्वीटिजर लेंड के लूसान में इसका मुख्या लेजती थी यह आपको आपको दयान नतना है नेस्ट कोसन है यह परिक्षा में लिए गए कोसन ही हम आपको प्रोवाइड करने जा रहे हैं तो फ्रेंड्स आपर नेस्ट कोसन है दोजार बारे में उलंपिक खेल का हुए तो लंदन में हुए हैं फ्रेंड्स यह जो दोजार बारे में लंदन में हुए है नेस्ट कोसन है उलंपिक 12 में कितने गोले हैं जो कि एक उलमपिक में सबसे अधिक सोने जीतने वाले खिलाड़ी हैं सं 2020 में उलमपिक खेल कहाओंगे तो ये जापान के टोके महोँगे ये आपका राया भर राय टांस पर हो जाएगा नेश्ट कुस्चन है 2012 के ओलंपिक खेलों में कास्य पतक जीतने वाली सायनन नेवाल का संबंध किस से खेल से तो बैड़ मेंटन से हो जाएगा इनका राइट आंसर नेस्ट कुस्चन है भारत ने ओलंपिक खेलों में पहली बार किस वर्स भाग लिया था तो सन 1922 में भारत ने पहली बार ओलंपिक खेलों में भाग लिया था यह बहुत इंपोटेंट है नेस्ट ओलंपिक खेलों में पदक जीतने वाली पहली भारतिय महीला खिलाडी कौन सी हैं तो कर्णम मालेश्वरी यहां पर आपका रायट आंस्वर हो जागा जिन्होंने पहली भार भारतिय महीला खिलाडी हैं जिन्होंने ओलंपिक में पदक जीता था नेस्ट कुश्चन है बैक ओफ द वेदास तो वेदों की और लोटो नारा किस ने दिया था तो महारिशी दयान सरसुदी जी ने दिया था ये आपको यह पर ध्यान लखना है नेस्ट प्रिसिद जंडा गी जंडा उचा रहे अमारा की रचना किस ने किये तो स्याम लाल गुप्त प्रिसाद जी ने किये नेस्ट कुस्चन है पसों में milk fever बीमारी किस की कमी के कारण होती है तो friends ये calcium की जो कमी हो जाती है उस कमी के कारण milk fever बीमारी पसों में हो जाती है नेस्ट कुस्चन है मानव सरीर के किस अंग द्वारा यूरिया को रक्त से फिल्टर किया जाता है तो गुर्दे जो मानव सरीर के गुर्दे यानि की किड्नी द्वारा जूरिया को रक्त से फिल्टर किया जाता है तो यह आपका राइटांस पर हो जागा नैस्ट है किस एक मात्र भारत्य को अर्दिसास्तर में नौवेल पुरुषकार मिला है तो प्रोफेसर अमरित सेंजी हैं पर आपका राइटांस पर जागा नैस्ट है भारत रतन उत्ताद बिस्मिल्ला खां किस वादियांतर के वादक विक्यात रहे हैं सेहनाई के हैं यहां पर इनका राइटास वर यह सेहनाई वादियंत्र के वादक विक्यात रहे हैं नेस्ट है भारत के अंतिम गवर्नेजर्नल कौन थे तो सीराज गोपालचारी भारत के अंतिम गवर्नेजर्नल थे नेस्ट कुछन है बिलाई इसपात सहयंत्र का जो निर्मा पुत्त्री दुरुब में भारत का जो अनुसंतान केंदर है उसका नाम है हिमांद्री नेस्ट कुश्चन है विस्ट में माउंट एवरेश्ट पर चड़ने वाली परतम महिला कौन थी तो जापान की जून को तो अबाई नामक महिला थी जो कि Mount Everest पर चड़ने वाली परितम महिला थे Next question है पीलिया किस का अंग का रोग है तो यक्रत या लीवर का पीलिया किस अंग का रोग है यक्रत या लीवर Next question है द्रब सभी दिसाओं में समान दाब पारित करता है यह कतन किस नियम से संबन देता है Next question है क्लोरोफिल का जो खनीज है गटक है क्या है तो मेगनीसियम क्लोरोफिल का खनीज गटक कहलाता है Next question है LPG गेस में क्या होता है तो LPG गेस में ब्यूटेन होता है यह आपको यहापर द्यान रगना है ब्यूटेन, प्रोपेन और मेथेन नेस्ट देखेंगे किस ने सर्फ प्रिथम असोग के अभी लेकों को पढ़ाया तो जैम्स प्रिंसेप नामक विक्तिने असोग के लेकों पढ़ाया नेस्ट कुस्चन है किस बुद्ध बिच्चु के प्रवाव से असोग ने प्रिथम बुद्ध धरम ग्रेंड किया किस बु ने आा पर बंगे किसने कीती तो गुरू राम टाशी नहीं की थी Soupigon देखेंगाач सबसे प्राची वेद कौन सा है तो रिंग वेद सबसे प्राची ने नेस्ट कोशन है किस सुल्तान ने अपनी राजदानी दिल्ली से दौलता इस्थांतरित की थी तो मुहम्मद बिल्टुकलक नाम बादसा ने अपनी जो राजदानी थे वो दिल्ली से दौलता इस्थांतरि किया था, तो नालंदव इस विद्धयने में इसने अध्यन किया था कौन सा रक्त्रसमुद सर्वधाता है तो वो सरवधाता कहलाता है जबकि लिद्धा कहला है मनुषय के सर्व में कितना थ्रव गाप्ण होती है मनुषय के सरी में kissed 260 हट्ड्ड र और next question देखेंगे सूरिय के प्रकास में कौन सा विटामीन प्राप्त होता है तो सूरिय के प्रकास से विटामीन डी प्राप्त होता है next question देखेंगे friends और friends इसकी जो PDF है वो आपको टेली ग्राम लिंक वीडियो के description में मिल जाएगा उसे join कर लें वहाँ से सभी PDF आप प्राप्त कर सकते है free of cost तो friends मादा एनाफिली मक्चर के काटने से कौन सा रोग होता है तो मली यह रोग हो जाता है टेली फोन का जो विसकार है वो किशनी किया था तो friends अलेकजेंडर ग्राम बेल नामक वेग्यान दिकते जनोंने टेली फोन का विसकार किया था प्रकास की जो गत्ये कितनी होती है तो प्रकास की जो गत्ये होती है तीन बुणा 10 की पावर 8 मीटर परती सेकेंड यह आप कहा पर राइट हांस परोज़ जाएगा किलो मीटर में आप सभी देखे हैं 3,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 सुर्षडर में परता हूं Da है अब अरीसमाज की स्थाफ़ना किस्मिंशिस Praise Tara izen again आपनेवर समाज की राजार्विन रहे है पंजाबी भासा की लिफिएक घृत तो गुरु मुखी जो है पंजाबी भासा की लीपी है भारत की मुख्य भूमी का जो दच्छन्तम के रारा कौन सा है तो कन्या कुमारी और दच्छन्तम बिंदू पुमूत जाए तो इंद्रा पॉइंट आपका दच्छन्तम बिंदू हो जाएगा नेस्ट कॉस्षन देखेंगे आज का जो लास्ट कॉस्षन है भारत में सबसे पहले सुर्य किस राज्य में निकलता है तो अरुनाचल पर्देश में निकलता है तो फ्रेंड्स ये वीडियो आप सभी को कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो को ज़्याद से ज ये जिए भारत